पुल्वावा हमले में शहीद हुए शहीदों की विरांगनाय कई दिनों के धर्ने के बाद अब पूर्वुक्मुख्य मंत्री सचन पालेट के निवास पर पहुची Civil Line सिट सचन पालिट आवास पर विरांगनाओं और सचन पालिट के सुरक्षा कर्मियों के बीच काफी देर तक गहमा गहमी हुई यहां सुरक्षा कर्मियों ने उन्हें सचन पालिट से मिलने से रोग दिया लेकिन विरांगना मिलने पर अड़ी रही इसके बाद सचन खुद बाहर आए और विरांगनाओं की व्यथा सुनी विरांगनाओं ने कहा साथ दिन से वो धरने पर बैठी है लेकिन सरकार उनकी बात नहीं सुन रही है उनके साथ गलत विवहार किया जा रहा है उनका कहना है कि पुलवामा हमले में उन्होंने अपने पती खोई है जिस पर सचन पाइलिट ने उनकी बात को सुनकर जल्द से जल्द उनकी समस्याओं के निस्तारन का अश्वासन दिया महीं पाइलिट ने कहा कि अगर विरांगनाओं के साथ दुर विवहार हुआ है तो ये गलत है जिन लोगों ने ऐसा कृत्य किया है उनके खिलाफ कड़ी कारवाही करेंगे